दोस्तों, खबर है Burkina Faso से। पश्चिमी अफ्रीका में स्थित यह देश दो करोड़ की आबादी वाली है और धन संपदा से काफ़ी समृद्ध है, लेकिन एक गरीब देश है। दो दिन पहले आतंकियों ने सेना पर आक्रमण किया जिसमें 80 लोग मारे गए। इस हफ़्ते यह तीसरी घटना है। इसके पहले एक बार में 30 से 35 और उसके और पहले 100 से अधिक लोगों की हत्याएँ हो गई। कहा जाता है कि इन लोगों का संबंध Al Qaida से या आईएसआईएस से है। Burkina Faso वही देश है जहाँ उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सत्तासी तक या उन्नीस सौ तिरासी में ही आ गए थे Thomas Sankara. उन्हें अफ्रीका का चे गुएरा कहा जाता है, मार्क्सवादी लेनिनवादी थे और उन्होंने देश में काफ़ी बदलाव लाने की कोशिश की और इस चार साल में एक जमीन आसमान एक कर दी इनकी सरकार ने, अफ्रीकन इंडिपेंडेंट पार्टी, ब्रैकेट में Burkina Faso, Republic of Upper Volta नाम था इस देश का। सत्ता में आने के बाद से उसका नाम इन्होंने यह बदल लिया, जिसका मतलब होता है लैंड ऑफ इनकरप्टेबल पीपल। सत्ता में आने के बाद से Thomas Sankara ने मूलभूत बदलाव की। औरतों के बारे में लें तो उनकी शिक्षा, पूरी शिक्षा के साथ साथ उनकी शिक्षा में खास ध्यान दिया। दूसरों के घरों में जाके काम करने की तकरीबन मनाही हो गई। बहुविवाह व्यवस्था खत्म कर दी गई, जबरदस्ती शादी करने की व्यवस्था खत्म कर दी गई। जेनिटल म्यूटेशन, म्यूटिलेशन को कानूनन खत्म किया गया। पढ़िएगा इसके बारे में, जानिएगा। स्त्रियों को सरकारी नौकरी में सबसे अधिक से ऊपर से ऊपर पद देने की कोशिश की गई, दी भी गई। उन्हें घर से बाहर निकलने की पूरी प्रेरणा और सुरक्षा भी दी गई। बच्चों की शिक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था में कोशिश की गई कि वहाँ के हर गांव में कम से कम डिस्पेंसरी खुले और एक प्राइमरी स्कूल खुले, जो कि 70 से 75 प्रतिशत गांव में हो भी गया।
रोजगार की पूरी की पूरी व्यवस्था करने की कोशिश की गई। और इसके साथ साथ जहाँ तक विदेश नीति की बात है, वह पूरी की पूरी साम्राज्यवाद के खिलाफ था। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से इन्होंने कोई भी मदद लेने से मना कर दिया। बराबरी का रिश्ता हो, किसी से हो तो मदद ले सकते, नहीं तो नहीं लेंगे। जमीन का पुनर्वितरण किया गया। जो वहाँ के ट्राइब लीडर्स थे, उनके जो पहले वाले हक थे उसे समाप्त कर दिया गया कानूनन कि आपके ट्राइब के दूसरे लोग आके आपके यहाँ मुफ्त में काम करेंगे, आपको नजराना भेंट देंगे। नहीं, ये समाप्ति है, नहीं दी जाएगी आपको। मिडिल क्लास के लोग और ऐसे लोग बहुत नाराज थे। फ्रांस जो यहाँ से लूट के जाता था उसको खत्म कर दिया गया। रेलवे लाइन बिछा दी गई, सौ किलोमीटर से लेकिन बिछा दी गई। एक नया देश, एक नया उभार शुरू हो गया। यह काफी खटका यहाँ के उन लोगों में जो आराम तलब लोग थे, दूसरे की मेहनत पर ऐश करते थे, जिसमें मिलिट्री के जनरल भी थे। अमेरिका को यह बुरी तरह खटकने लगा, फ्रांस को ज़्यादा खटका। फ्रांस से ही इनकी स्वतंत्रता मिली थी और फ्रांस अफ्रीका के अधिकांश देशों में अभी भी लूट मचाता है, पुराने रिश्तों का हवाला देकर और जहाँ जरूरत हो अपनी सेना भी भेजता है। और इसके बाद से यहाँ पर फिर सीआईए और यहाँ के सेना के मदद से, चूंकि सेना वही का वही रह गया था, सत्ता पलट की गई और Thomas Sankara की हत्या कर दी गई। जो भी चीज़ें आगे बढ़ी थी उसे पीछे लाया गया और उसको खात्मा करने के लिए वहाँ पर आईएसआईएस और Al Qaida जो थे, अमेरिकी गुप्तचर विभाग ने उनको मदद की, उनको बढ़ावा दिया। यही तो अफगानिस्तान में हुआ था यूएसएसआर को हराने के लिए, ताकि अफगानी जनता जो आगे बढ़ रही थी वो आगे ना बढ़े, पीछे जाए, कहीं धर्म के नाम पे, कहीं ट्राइबल डिफरेंसेस के नाम पे, कहीं जाति के नाम पे, कहीं देश के नाम पे। जहां भी समाज आगे बढ़ना शुरू होता है और खुद अपने देश के संपदा की इस्तेमाल खुद के लिए करना शुरू करता है। चीले बहुत बढ़िया उदाहरण है, पढ़िएगा, जरूर जानिएगा। तो इस तरह से बोलीविया में पूरी कोशिश की गई है, आप देखिएगा बोलीविया के बारे में पढ़िएगा। केवल वहां संपदा को लूटने के लिए ही यह साम्राज्यवादी देश नहीं आते, बल्कि वहां के बढ़ते हुए क्रांतिकारी दलों का खात्मा करने के लिए, नहीं तो वह आग फैलना शुरू होता है जो 1917 में शुरू हुआ था और दुनिया के कई देशों में फैल गया। अमेरिका के लाख कोशिश के बावजूद भी यूएसएसआर सेकेंड वर्ल्ड वॉर में almost single handedly Nazis force को हरा के आगे बढ़ा। वह तो धन्यवाद इन्हें देना चाहिए खुशी और उनके साथियों को, और बाद में टीटोवादियों, ट्रॉट्स्की और सबको, जिन्होंने उसकी जितनी भी अच्छाइयाँ थी उसको बुराइयों के रूप में उसकी बातें की। और उसके बाद से यह अमेरिकी साम्राज्यवाद, उसके साथी जितने भी हैं, NATO, United Kingdom, Saudi Arabia, जी हाँ वह भी, इजराइल, और अब नए नए जुड़े हैं उसमें, बहुत नए नहीं फिर भी जुड़े हैं, ब्राज़ील, भारत, पोलैंड, यूक्रेन, जो अमेरिका के साथ और ऐसे जहां भी इस तरह की आग निकलती है, जनता खड़ी होती है, जनत, जनता खुद का राज खुद अपने हाथ में लेना चाहती है, वहां पे इन्हें मिर्ची लगती है और ये हर कोशिश करते हैं कि उसे दबाया जाए, और दबाने के चक्कर में जो आगे समाज नहीं बढ़ता उसे पीछे लाते हैं। पूरी दुनिया में नजर आ रहा है। समाजवाद या फांसीवाद, और कोई रास्ता नहीं है साथियों, सोचिएगा। धन्यवाद।